Hello friends, welcome to namikakitchen. आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ एक बहुत ही healthy रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये है दाल तड़का, लेकिन इसको मैंने आज बनाया है sprouts के साथ। तो sprouts कैसे बनाना है, सबसे पहले आप ना जो साबुत जो चना है और मूंग है उसको आप रा, रात भर भिगो कर रख दीजिए। उसका पानी को अच्छे से निकाल लीजिए, निकाल कर एक टिफ़िन बॉक्स में आप रख दीजिए, या तो आप और जल्दी चाहिए तो एक कपड़े में भी आप बांध कर उसको रख दीजिए और जल्दी आपका sprouts निकल जाएगा। जितने का आपको दाल बनाना है उतना आप कुकर में डाल दीजिए। स्वाद अनुसार नमक डालिए, ज़रा सा हल्दी डालिए और एक ग्लास करीब आप पानी डाल दीजिए। कुकर बड़ा है तो ही ज़्यादा पानी डालिएगा, छोटा कुकर है तो बहुत ज़्यादा पानी बिल्कुल भी मत डालिएगा। तो मैंने अंदाज़न एक ग्लास पानी डाल दिया है, कम होगा तो बाद में भी डाल सकते हैं। अभी हम गैस पे इसको चढ़ा देते हैं और जो ये बड़ा बर्नर पे अगर आप चढ़ाएँ ना तो उसको लो टू मीडियम फ्लेम पे रखिएगा, फुल आंच में कभी भी गैस कुकर को मत रखिएगा। ये देखिए मैंने लो टू मीडियम फ्लेम पे ही रखा है। तो जब तक हमारा यहाँ पर सीटी लगता है तो मैंने एक मीडियम साइज़ का छोटा सा प्याज काट लिया था, छोटा सा एक टुकड़ा अदरक और दो से तीन कलियाँ लहसुन की और दो मीडियम साइज़ के टमाटर को मैं अभी मिक्सी में पीस लूँगी। अच्छा, ऐसा नहीं होता है कि बहुत ज़्यादा टमाटर डाल दें या बहुत ज़्यादा प्याज डालेंगे तो सब्ज़ी टेस्टी होता है, ऐसा कभी नहीं होता है। आप कम चीज़ों में भी अपने सब्ज़ी को बहुत टेस्टी बना सकते हैं। जब तक गैस पे हमारा दाल पकेगा उसी दौरान हमको सारे काम कर लेने हैं। टमाटर काट लेना है, प्यूरी बना लेना है, प्याज काट लेना है और साथ ही साथ हम अपने ड्राई मसाले भी एक तरफ आ, मिक्स करके रख लेंगे। ये है हमारा धनिया पाउडर ज़रा सा, ये मैंने ब्लैक पेपर पाउडर लिया है, काली मिर्च का पाउडर ज़रा सा लिया है मैंने, और ये है ज़ीरा पाउडर, ये भी मैंने बहुत ही कम लिया है क्योंकि क्वांटिटी भी कम है ना, तो मसाले की क्वांटिटी भी हम कम ही रखेंगे। तो कश्मीरी मिर्च पाउडर भी मैंने बहुत ही कम लिया है। और ये मेन मसाला है तड़का मसाला। तड़का मसाला मैंने यूज़ किया है सनराइज़ का, आपको जिसका भी मिल जाए आप उसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये यही सब्ज़ी में जान डाल देता है, तो इसको आप ज़रूर डालिएगा। तो देखिए सीटी भी लग गई थी दूसरे तरफ और यहाँ पर मैंने अपना टमाटर का प्यूरी बना लिया है। तो इसी तरह कुकिंग कीजिएगा, एक तरफ आपका वहाँ पकता रहेगा, दूसरी तरफ यहाँ मसाले की हम तैयारी करते रहेंगे। तो खलबत्ते में मैं अदरक लहसुन भी पीस लूँगी और यहाँ पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया। कढ़ाई में मैंने बस दो चम्मच सरसों का तेल डाला है, ज़्यादा हम नहीं डालेंगे, कम तेल में ही हम बनाएंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें हम डाल देंगे अपना जो हमने प्याज रखा था काट के, उसको हम डाल देंगे। तो प्याज को हमको अच्छे से भुनना है, काला नहीं करना है लेकिन कच्चा भी नहीं रखना है। प्याज को भुनना बहुत ज़रूरी है। और देखिए इसी टाइम अगर आप बहुत ज़्यादा प्याज ले लेंगे ना तो इतना कम तेल में आपका होगा ही नहीं, तो इसीलिए आप कम प्याज ही लीजिए। तो मैंने छोटा सा मीडियम साइज़ का ही प्याज लिया है। और ये जो मैंने ड्राई मसाले रखे थे ना, इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल लूँगी, इससे क्या है ना मसाले जलेंगे नहीं। तो इससे तो बहुत बच्चे हैं ना जो नया नया कुकिंग कर रहे हैं तो उनके लिए बहुत अच्छा एक टिप है। आप हमेशा थोड़ा सा पानी डाल लीजिएगा तो कभी भी आपके सूखे मसाले जलेंगे नहीं। नहीं तो अगर तेल में डायरेक्ट आप सूखे मसाले डाल देना तो जलने का चांसेस रहता है। ये देखिए पानी सूख गया है, इसने तेल छोड़ दिया है। तो अब मैंने अदरक लहसुन भी पीस लिया, उसमें भी मैं थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ, तो उससे वापस ये पक भी जाएगा और जलेगा भी नहीं। तो तब तक हम इसको हिलाएंगे जब तक ये तेल ना छोड़ दे। ये देखिए अब ये धीरे से तेल छोड़ देगा, ये देखिए। तो जब जैसे ही तेल छोड़ने लगे तो उसी टाइम हम इसमें जो हमने टमाटर पीस के रखा था ना, वो भी हम इसमें डाल देंगे। तो मसालों को जो पकाना है ना, वही सबसे इम्पॉर्टेंट होता है। टमाटर को हम तब तक पकाएंगे जब तक इसका पूरा अच्छे से ये तेल ना छोड़ दे। तो दूसरी तरफ हमारा जो दाल पक रहा था कुकर में, मैंने सिर्फ दो ही सीटी लगाए हैं, उसमें ही अच्छे से पक चुका था और इसका प्रेशर अपने आप ही निकल गया। यहाँ मसाला पका भी नहीं है, दूसरी तरफ यहाँ का प्रेशर भी निकल चुका था। आपको ओवर कुक बिल्कुल नहीं करना है, दो सीटी में ही अच्छे से ये पक जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं मसाले में पानी था और धीरे धीरे ये कम से कम छः से सात मिनट में ये आराम से पक जाता है। तो शुरुआत में आप गैस ज़्यादा करके पानी सुखा लीजिए, लेकिन जैसे ही इसका पानी सूखने लगे ना, गैस को मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकाते रहिए और जब तक ये अच्छे से तेल ना छोड़ दे, इसका पूरा कलर बदल जाएगा, उस टाइम हम अपना दाल इसमें डाल देंगे। और इस वक्त अगर आपको थोड़ा रसेदार चाहिए ना, तो इसी वक्त आप थोड़ा पानी इसमें ऐड कर दीजिएगा जितना आपको रसेदार चाहिए। तो सुबह रोटी के साथ खाने के लिए इसमें बहुत ज़्यादा पानी तो हमको नहीं चाहिए था, इसीलिए मैंने इसमें बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं किया है, ज़रा सा ही ऐड किया है। और इसको अच्छे से हम थोड़ा ढक के पका लेंगे। पाँच छः मिनट तक हम इसको थोड़ा ढक के पकाएंगे और बस ये बनकर बिल्कुल तैयार था। तो लास्ट में थोड़ा सा धनिया डाल दीजिए और भी ये टेस्टी हो जाएगा और healthy हो जाएगा। तो हमारा ये healthy sprouts का दाल बनकर बिल्कुल तैयार था। और इसी टाइम आप थोड़ा सा नमक भी चेक कर लीजिए, कम है तो थोड़ा डाल दीजिए। शुरू में हम कभी भी ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे। बस और दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम में मैंने इसको पका लिया और इसको गर्मा गर्म मैंने सर्व कर दिया ज्वार की रोटी के साथ। तो आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो subscribe भी ज़रूर कीजिएगा। तो आप भी इस healthy रेसिपी को अपने घर में ज़रूर बनाइएगा और अपने जो फीडबैक है उसको मेरे कमेंट बॉक्स में आकर मेरे साथ शेयर कीजिएगा कि आपको ये कैसा लगा। मैंने बनाए थे गर्मा गर्म ज्वार की रोटी और साथ ही साथ थोड़ा फ्लैक्सीड का चटनी। फ्लैक्सीड की चटनी की रेसिपी मैंने पहले भी अपने चैनल में शेयर किया है, अगर आप देखना चाहें तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो ये था हमारा यमी सा healthy breakfast, तो आप भी ज़रूर बनाइएगा। So thanks for watching my video.